Hello friends, welcome back to my channel. मैं Manisha और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि काली पड़ी गर्दन से किस तरीके से छुटकारा पा सकते हैं, वो भी बिल्कुल नेचुरल तरीके से। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो अच्छी लगे तो इसे LIKE और SHARE करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए कच्चा दूध लेना है, उसमें रुई को डिप करके अपनी गर्दन पे लगाना है। लगाने के बाद इसे दो मिनट तक ऐसे ही रहने दें। दो मिनट होने के बाद आप इसे गीले टॉवल या फिर गीले कॉटन से साफ़ कर लें। कच्चे दूध से स्किन पूरी तरीके से क्लीन हो जाती है, साथ ही फेयर भी होती है। स्क्रब बनाने के लिए लेना है एक चम्मच चावल का पाउडर, एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, इन दोनों को अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद इसे अप्लाई करने के लिए लेना है आधा नींबू। नींबू को इसमें डिप करेंगे और इसे अपनी गर्दन पे अप्लाई करना है। करीब तीन से चार मिनट तक ऐसे ही स्क्रब करना है। चावल के यूज़ से डेड स्किन रिमूव होता है। कॉफ़ी के यूज़ से स्किन ब्राइट बनती है। यह इतना ज़्यादा इफेक्टिव है कि इसके एक ही बार के यूज़ के बाद आप देखेंगे कि आपकी गर्दन पहले से काफ़ी ज़्यादा फेयर ग्लोइंग हो जाएगी। इस स्क्रब को आप कोहनी घुटने पर भी अप्लाई कर सकते हैं। यह डेड स्किन को रिमूव करता है, कालापन दूर करता है। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव स्क्रब है। कर लेने के बाद स्क्रब आप इसे पानी से वॉश कर लें। पैक बनाने के लिए लेना है एक चम्मच बेसन, एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, एक चम्मच नींबू का रस और लास्ट में इसमें ऐड करना है एक चम्मच आलू का रस। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। आलू और नींबू के यूज से गर्दन का कालापन बहुत ही जल्दी रिमूव होने लगता है। इस पैक को अपने पूरे गर्दन पे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद इसे 20 मिनट तक के लिए रहने दें। उसके बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेना है या फिर आप इसे नहाने से पहले भी कर सकते हैं। बेसन के यूज से स्किन फेयर होगी, हल्दी स्किन को फेयर करता है। इन सारे इंग्रेडिएंट के यूज से गर्दन का कालापन बहुत ही जल्दी रिमूव हो जाएगा। ड्राई होने के बाद इसे ठंडे पानी से वॉश कर लेना है। ऐसा आपको वीक में दो बार करना है। कुछ ही दिनों के यूज से आपकी गर्दन का कालापन पूरी तरीके से रिमूव हो जाएगा। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रेमेडी है।